बिहार की राजनीति में जाति का बड़ा खेल होता रहा है, जहां जात के आधार पर प्रत्याशियों की जीत और हार भी तय होती है। और आज आपको हम बिहार के ऐसे ही पांच सबसे मजबूत kushwaha neta के बारे में बताने जा रहे हैं, जिनके एक इशारे पर पूरा समाज उनके साथ आ खड़ा होता है। तो सबसे पहले हम पांचवें नंबर पर आपको बताने जा रहे हैं, जहां नागमणि kushwaha का नाम आता है, जो अपने पिता और बिहार के लेनिन कहे जाने वाले जगदेव प्रसाद के विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर नागमणि की बात करें तो वह सबसे पहले कुर्था विधानसभा क्षेत्र से ही चुनकर बिहार विधानसभा के सदस्य बने थे और पूरे बिहार में kushwaha की राजनीति करने लगे। इसके अलावा वह मौजूदा झारखंड के चतरा लोकसभा से सांसद भी चुने गए और अटल बिहारी वाजपेयी के सरकार में मंत्री बनाए गए। लेकिन मौजूदा दौर की बात करें तो नागमणि kushwaha पार्टी बदलने को लेकर हमेशा चर्चा में बने रहते हैं, जिनका लगभग दर्जनों पार्टियों में आना और जाना हो चुका है, लेकिन किसी भी पार्टी में वह ज्यादा समय तक नहीं रुक पाते। बात चौथे नंबर की करें तो वहां पर भगवान सिंह kushwaha का नाम आता है, जो शाहाबाद की राजनीति में अपना बड़ा रसूख रखते हैं। राजनीतिक जीवन की बात करें तो भाकपा माले से इन्होंने शुरू की थी, जब वह 1990 में आईपीएफ के बैनर तले चुनाव लड़कर विधानसभा पहुंचे थे, लेकिन बाद में वह जनता दल में शामिल हो गए। उसके बाद समता पार्टी और फिर जदयू में चले गए और विधायक से लेकर बिहार सरकार में मंत्री के कुर्सी तक को भी संभाला है और kushwaha को लेकर पूरे बिहार में राजनीति भी करते रहे। लेकिन इसके बाद भी वह nitish kumar के साथ तालमेल खराब होने के बाद कभी राष्ट्रीय लोक समता पार्टी और कभी लोजपा का दामन थाम चुके हैं और 2020 विधानसभा का चुनाव भी लोजपा के टिकट पर भी लड़ चुके हैं। लेकिन एक बार फिर से वह जदयू में घर वापसी कर चुके हैं और पूरे बिहार में kushwaha जाति की राजनीति कर रहे हैं। तीसरे नंबर पर नजर डालें तो आलोक मेहता का नाम आता है, जो समस्तीपुर जिला से राजनीति करते हुए पूरे बिहार की राजनीति कर रहे हैं। आलोक मेहता मौजूदा समय में बिहार सरकार में मंत्री हैं और उजियारपुर विधानसभा से चुनकर आए हैं, लेकिन इससे पहले वह लोकसभा का भी सदस्य रह चुके हैं और राजद में अच्छी पकड़ रखते हैं, जो अपने पिता तुलसी मेहता की राजनीति को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। साथ ही पूरे बिहार में kushwaha समाज को लेकर काफी मुखर रहते हैं और राजद पार्टी में kushwaha समाज का बड़ा चेहरा भी माने जाते हैं, जो लालू यादव के साथ ही तेजस्वी यादव के भी काफी करीबी हैं। दूसरे नंबर पर जिनका नाम आता है वह सम्राट चौधरी हैं, जो अपने पिता शकुनी चौधरी के राजनीतिक विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। और अगर इनका राजनीतिक जीवन का बात करें तो एक समय पूरे बिहार में सबसे युवा मंत्री बनकर चर्चा का विषय बन गए थे, जो राबड़ी देवी की सरकार में मंत्री थे।
सम्राट चौधरी साल 2000 में पहली बार बरबत्ता से विधायक भी चुने गए। वैसे 1990 से सक्रिय राजनीति में शामिल होने के साथ ही हमेशा से चर्चा में रहे हैं। 19 मई 1999 को वो पहली बार मंत्री बने थे, जब राबड़ी देवी के शासनकाल में वो कृषि मंत्री बनाए गए, लेकिन उम्र से अयोग्य होने के कारण उन्हें मंत्री पद छोड़ना पड़ा। उसके बाद साल 2000 में पहली बार बरबत्ता विधानसभा से चुनाव लड़े और विजयी हुए। हालांकि बाद के चुनाव में उन्हें हार का सामना करना पड़ा, लेकिन 2010 में फिर से राजद से विधायक निर्वाचित हुए और 2010 में बिहार विधानसभा में विपक्षी दल का मुख्य सचेतक बनाए गए। लेकिन साल 2014 में वे राजद छोड़कर जदयू में शामिल हो गए और जून 2014 को बिहार सरकार में शहरी विकास और आवास विभाग के मंत्री भी बनाए गए। उसके बाद वो फिर से भाजपा में शामिल हुए और 2018 में भारतीय जनता पार्टी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए। लेकिन सम्राट चौधरी भारतीय जनता पार्टी से ही बिहार विधान परिषद के सदस्य भी बनाए गए और उन्हें सूबे की सरकार में मंत्री भी बनाया गया। लेकिन nitish kumar के पाला बदलने के बाद भाजपा सरकार से बाहर हो गई और उसके बाद सम्राट चौधरी बिहार विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष बन गए, जो भाजपा के लिए एक बड़ा चेहरा बने हुए हैं और पूरे बिहार में kushwaha जाति की सियासत को आगे बढ़ा रहे हैं। अब बात पहला और आखिरी नाम का, जिनका नाम है upendra kushwaha, जो jdu नेता हैं और मीडिया के सुर्खियों में बने रहते हैं। upendra kushwaha देश के सक्रिय राजनेता हैं जो वैशाली से ताल्लुक रखते हैं। upendra kushwaha इससे पहले मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री भी थे, जो मोदी सरकार के कई फैसलों में अहम भूमिका निभाते रहे हैं। लेकिन upendra kushwaha 10 दिसंबर 2018 को टीम मोदी से अलग हो गए। साथ ही उन्होंने एनडीए से भी नाता तोड़ दिया, जो रोहतास जिले के काराकाट लोकसभा क्षेत्र से सदस्य थे और kushwaha बिरादरी के दिग्गज नेताओं में गिने जाते थे। वह राज्यसभा के पूर्व सदस्य और मौजूदा समय में बिहार विधान परिषद के सदस्य हैं और इसके साथ ही वह जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी, जो राजनीति में आने से पहले kushwaha प्रोफेसर के रूप में अपनी सेवाएं दी है। upendra kushwaha के राजनीतिक जीवन की बात करें तो वह 1985 से 88 के बीच राजनीतिक पारी की शुरुआत की थी, जहां वह राज्य सचिव के रूप में काम किया। इसके बाद वह राष्ट्रीय महासचिव पार्टी में बनाए गए। इसके बाद 2000 में जंदाहा विधानसभा से चुनाव लड़कर सदन पहुंच गए और सदन में पार्टी के उप नेता के रूप में काम किया। लेकिन इसी बीच साल 2004 में पार्टी ने उन्हें नेता प्रतिपक्ष बना दिया, जिसके बाद से मानो upendra kushwaha की लॉटरी ही लग गई हो और वह फिर पूरे बिहार में चर्चा में आ गए, जिसके बाद से वह लगातार kushwaha समाज को लेकर राजनीति कर रहे हैं। साथ ही लव कुश समीकरण की बात को लेकर लगातार सरकार से सवाल और जवाब भी करते रहते हैं। आपको ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। इसी तरह के दूसरे खबर भी देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।